हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे selection of site for bridge कि जब हम लोग bridge का कंस्ट्रक्शन करेंगे, क्या बोला मैं, जब हम लोग bridge बनाएंगे तो bridge बनाने के लिए हमको एक साइट का सिलेक्शन करना पड़ेगा, मतलब कि एक ऐसी लोकेशन देखनी पड़ेगी जहां पर कि मैं bridge बना सकूं। जैसे कि फ्रेंड्स आपके सामने अगर मैं ये एक रिवर बना देता हूं, ठीक है, तो मैंने ये एक रिवर आपके सामने बनाई है, जस्ट अज्यूम कि ये क्या है, मेरी एक रिवर है। अब मुझे इस रिवर के ऊपर bridge बनाना है, ठीक है, तो मैं कौन-कौन से फैक्टर्स को कंसिडर करूंगा जबकि मुझे सिलेक्शन करना है साइट का। मानो मैं नाम दे देता हूं, ये एक पोजीशन 1 है, दूसरे 2, इसको थर्ड नाम दे दिया, इसको मैं फोर्थ नाम दे दिया। अब मेरे को, मेरे पास चार साइड है, site 1, site 2, this is what site 3 and similarly this is my site 4। अब ये मेरे पास चार साइट अवेलेबल है। इस चार साइट में से मैं कौन से साइट सेलेक्ट करूं जिससे कि मैं उस पर bridge बना सकूं। अब दोस्तों मेरे पास चार ऑप्शंस अवेलेबल है, इससे ज्यादा ऑप्शंस भी आपके पास अवेलेबल हो सकता है किसी रिवर पर bridge बनाने के लिए। लेकिन अब आपको कुछ फैक्टर्स कंसिडर करना पड़ेगा जब आप साइट का सिलेक्शन करते हैं कि मेरे लिए कौन सी बेस्ट साइट हो सकती है, या मैं 1 को सेलेक्ट करूं तो क्या ये मेरे लिए बेस्ट होगी, या 2 मेरे लिए बेस्ट होगी, या फिर 3 मेरे लिए बेस्ट होगी, या फिर फोर्थ मेरे लिए बेस्ट होगी। तो इन सारे जो पॉइंट्स मैं बोला हूं आपको, अब कौन-कौन से पॉइंट्स यहां पर ध्यान रखना है जब आप किसी भी साइट का सिलेक्शन करते हैं bridge के लिए, तो ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहला और इंपॉर्टेंट पॉइंट अगर मैं आपको बताऊं तो जो रीच है, क्या बोला, reach of river should be straight, should be straight. मतलब कि मैं ऐसी साइट सेलेक्ट करूंगा जहां पर जो रीच है रिवर की वो क्या रहे, स्ट्रेट रहे, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये डायग्राम आपके दिमाग में रखिएगा आप कि अब हम बात करते हैं कि कौन-कौन से पॉइंट्स हमको ध्यान में रखना है। तो पहला पॉइंट्स मैं आपको बता दिया, हमको ऐसी साइट का सिलेक्शन करना है जहां पर जो रिवर है मेरी स्ट्रेट रहे, रिवर के अंदर कोई भी कर्व हमको देखने को ना मिले। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, साइट 4 जो है मेरी एक प्रकार की बिल्कुल एक स्ट्रेट है, वहीं साइट 2 पर अगर बात करेंगे तो रिवर यहाँ पर कर्व शेप ले रही है, तो मैं साइट 2 को यहाँ से ओमिट कर दूंगा। ऐसे मैं साइट 3 और साइट 4 में से किसी एक का चॉइस कर सकता हूं। तो पहला फैक्टर क्या हो गया, मेरे को ऐसी साइट सेलेक्ट करना है जिसकी रीच कैसी है दोस्तों, स्ट्रेट है, ठीक है। मतलब कि यहां पर आप देख सकते हैं फर्स्ट पॉइंट लिखा है कि the reach of the river should be straight. Clear हुआ पहला पॉइंट। सेकंड पॉइंट दोस्तों बात करते हैं जो कि हमको कंसिडर करना है while selection of site for bridge के लिए।
सेकंड पॉइंट क्या हो सकता है, there should be minimum obstruction on natural waterway. दोस्तों वाटरवे क्या होता है, जिसके अंदर हमारा वाटर फ्लो करता है या बहता है, उसको हम लोग वाटर बोलते हैं। अगर दोस्तों मैं बात करूं तो ऐसा हमको साइट का सिलेक्शन करना है जहां पर जिसके अंदर जो वाटरवे है उसके अंदर मिनिमम ऑब्स्ट्रक्शन हो। मानो कि अगर मेरा ये वाटर यहाँ से फ्लो कर रहा था, ठीक है, तो ये जब वाटर मेरा यहाँ से फ्लो कर रहा था तो इस वाटर के रास्ते में कोई भी हमारे बड़ा सा रॉक्स वगैरह, रॉक ना हो, ठीक है, रॉक्स ना हो या कोई भी इसके रास्ते में ऑब्स्ट्रक्शंस ना हो, ऐसी साइट मुझे सेलेक्ट करनी है। मानो ये रिवर यहाँ से जा रही थी, अगर इसके रास्ते में कहीं पर इस टाइप का कहीं रॉक्स आपको देखने को मिल रहा है, मानो कि यहाँ ये जैसे कि ये bridge है और ये मेरी रिवर है, ठीक है, अगर इस पॉइंट पर ऐसे ज्यादा ऑब्स्ट्रक्शंस मेरे को देखने को मिल रहे हैं अगर इस साइड के आसपास, तो मैं इस साइड को सेलेक्ट नहीं करूंगा। सिंपल सी भाषा में बोला गया है दोस्तों कि आपको क्या करना है, ऐसी साइट सेलेक्ट करना है जहां पर कम से कम ऑब्स्ट्रक्शन उसके पाथ में हो, मतलब कि जो वाटर फ्लो हो रहा है उसको कोई भी रोकने की कोशिश ना करे। क्योंकि दोस्तों अगर ऑब्स्ट्रक्शन होंगे तो यहां से जब वाटर फ्लो होगा तो इस वाटर को क्या करेगा, ये एफ्लक्स जनरेट करेगा। एफ्लक्स क्या करेगा, जनरेट करेगा। एफ्लक्स क्या होता है दोस्तों, जो मानो ये वाटर यहाँ से फ्लो हो रहा था, ठीक है, वाटर यहाँ पर फ्लो हो रहा था, तो ये जो ऑब्स्ट्रक्शन है इस ऑब्स्ट्रक्शन के कारण वाटर हमारा जंप लेगा अब, ठीक है, जंप लेगा दोस्तों, तो ये जो पहले इसकी जो लेवल था वाटर लेवल, अब इससे जितना ये जंप लिया इस हाइट को हम लोग बोल देते हैं एफ्लक्स। और डिटेल में एफ्लक्स को डिस्कस किए हैं दोस्तों, उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। तो मेरे ख्याल से दोनों पॉइंट्स अब आपको क्लियर हो गए होंगे। क्या कि पहला पॉइंट बोला कि जो रिवर रहेगी जहां पर हम लोग, अ, bridge बनाने वाले हैं उस साइड का, वहां पर स्ट्रेट होना चाहिए। साथ में दोस्तों, अ, बोला है कि मिनिमम ऑब्स्ट्रक्शन होना चाहिए जब वाटर हमारा फ्लो कर रहा हो उसके रास्ते में, क्योंकि जितना कम ऑब्स्ट्रक्शन होगा उतना कम एफ्लक्स होगा, जितना ज्यादा ऑब्स्ट्रक्शन होगा उतना ज्यादा एफ्लक्स होगा, और हम नहीं चाहते कि हमारे, अ, bridge के पास ज्यादा एफ्लक्स क्रिएट हो, ठीक है। थर्ड पॉइंट की अगर तरफ बात करें दोस्तों तो थर्ड पॉइंट बोलता है the site should be geologically sounds. Geologically sounds मतलब कि जो भी, अ, जो साइट है वहां पर जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स है, that is अगर मैं बात करूं that folds, folds and faults, ये दो टाइप के जोन्स होते हैं दोस्तों जो कि आपने जियोलॉजी के अंदर पढ़े होंगे। तो ऐसे साइट का मुझे सिलेक्शन करना है जो कि फोल्ड्स और फोल्ड्स से फ्री है। अब ये क्या होता है अगर आपको जानना है तो आप मुझे कमेंट करें, मैं इसके सेपरेट वीडियो बना दूंगा। यहाँ पर इसको डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि ये वीडियो काफी लंबी हो जाएगी नहीं तो, ठीक है। तो थर्ड पॉइंट मेरे ख्याल से क्लियर होगा। थर्ड पॉइंट क्या बोलता है कि जो साइट आप सेलेक्ट करेंगे वो फ्री होना चाहिए किससे, फोल्ड से, और एक और चीज होती है फोल्ड्स, दोनों में डिफरेंस है, इनसे फ्री होना चाहिए वो साइट, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स इसी के अंदर तो the crossing site should be narrow as possible. क्या बोला, जहां पर आप bridge बनाएंगे या उस साइड का आप सिलेक्शन करिए जहां पर कि मानो ये रिवर मैं आपके सामने बना रहा हूं, ठीक है, तो ये रिवर अगर मैं बना रहा हूं तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो विड्थ है, ये विड्थ मैं इसको अगर W1 बोल देता हूं और यहाँ पर ये विड्थ मेरी W2 है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि W1 बहुत ज्यादा है मेरी किससे, W2 से। तो मैं क्या प्रेफर करूंगा, मैं प्रेफर करूंगा W2 इस पॉइंट पर bridge बनाना, ठीक है, मतलब कि इस साइड को मैं सेलेक्ट करूंगा, ये साइड मेरे सिलेक्शन प्रोसेस में आएगी, ठीक है। तो फोर्थ पॉइंट ने यही बोला है कि जब आप साइट का सिलेक्शन करें तो आपको जो रिवर है, रिवर वाले मतलब जहां पर नैरो जोन है, जिसके बैंक के पास पास में है, दो बैंक्स के बीच में ज्यादा दूरी नहीं है, उस साइड को आपको सेलेक्ट करना है। क्योंकि दोस्तों जितना आप नैरो साइट सेलेक्ट करेंगे उतना कंस्ट्रक्शन कॉस्ट रिड्यूस हो जाएगा एंड bridge हमारा इकोनॉमिकल हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे ख्याल से यहाँ तक के पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट कुछ और पॉइंट्स की अगर तरफ बात करें हम लोग तो वो क्या कहता है, the site should be directly align to the connected road. दोस्तों जो साइट है हमारी जहां पर हम लोग bridge बनाएंगे वो जो डायरेक्टली अलाइन होना चाहिए कनेक्टेड रोड को, मतलब कि मानो एक ये रोड था मेरा, ठीक है, ये क्या है, रोड है, तो ये रोड दोस्तों डायरेक्टली मेरे यहाँ पर bridge बना रहा हूं, मान लो सपोज ये मेरा bridge है तो इससे डायरेक्टली अलाइन हो जाना चाहिए। ऐसा ना हो कि रोड मेरा आ रहा है, ये घूम के रोड आ रहा है, रोड के अंदर मैंने टर्न दिया है, मतलब कि जो अप्रोच है, अप्रोच मेरा बिल्कुल स्ट्रेट होना चाहिए, ठीक है। अगर नहीं पॉसिबल है, इस, जो अप्रोच है स्ट्रेट नहीं भी हो सकता तो उस केस में हम टर्न प्रोवाइड कराते हैं, लेकिन अकॉर्डिंग टू आईआरसी टर्न को बोला गया है कि आपको ऐसी साइट का सिलेक्शन ही नहीं करना है जहां पर क्या हो, टर्न आपको देना पड़े, क्योंकि दोस्तों ये जो टर्न है इसकी वजह से यहाँ पर एक्सीडेंट के चांस बहुत बन जाते हैं और हम नहीं चाहते कि एक्सीडेंट हो, ठीक है। इसलिए जो टर्न है या फिर बोले हम लोग कर्व है दोस्तों, bridge के आसपास में जो अप्रोचिंग रोड है वहां पर नेग्लेक्ट किया जाता है, ठीक है, मतलब उनको ओमिट किया जाता है कि आपको ऐसी साइड का सिलेक्शन करना ही नहीं है जहां पर कि कर्व प्रोवाइड करना पड़े bridge के जस्ट पास में, ठीक है। कोई और रास्ता नहीं है तो फिर हम लोग कर सकते हैं, लेकिन जनरल केस में इसको अवॉइड किया जाता है, ठीक है। और कुछ पॉइंट की अगर बात करें दोस्तों तो मस्ट है मिनिमम अंडर वाटर कंस्ट्रक्शन। साथ में बोला गया है कि आप ऐसी साइट का सिलेक्शन करेंगे जहां पर कि आपको कम से कम अंडर वाटर कंस्ट्रक्शन करना पड़े, क्योंकि दोस्तों अगर आप अंडर वाटर कंस्ट्रक्शन आपको करना पड़ेगा तो यहाँ पर फिर से आपको कोफर डैम का यूज करना पड़ेगा, और अगर आप कोफर डैम का यूज करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, कॉस्ट हमारी ज्यादा लग जाएगी, कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगी। दोस्तों कोफर डैम्स क्या होते हैं तो मैं यहाँ पर बताऊं, ये एक टेम्परेरी स्ट्रक्चर होते हैं जिनका यूज करते हैं हम bridge के फाउंडेशन को बनाने के लिए। डिटेल में जानना हो तो उसकी भी हम सेपरेट वीडियो बना रखे हैं, आपको इसी चैनल पर मिल जाएगी, आप उसको भी देख सकते हैं, ठीक है। सो फ्रेंड्स यहाँ तक के सारे पॉइंट्स मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट क्या फैक्टर्स हमको कंसिडर करना है। दोस्तों बोला गया है अगर आप जब साइट सेलेक्ट करें तो आपको ऐसी साइट सेलेक्ट करनी है जहां पर जो रिवर के जो बैंक है, बैंक का हाइट है अच्छी खासी हो। जैसे कि अगर मैं बात करूं दोस्तों ये मेरा, अ, सेक्शन व्यू मैं आपको बता रहा हूँ, क्या बता रहा हूँ, सेक्शन व्यू है ये मेरा। तो ये मेरा है bed of river, bed of river है ना, और ये मेरा है दोस्तों बैंक। तो ये जो बैंक, ये हाइट है ना दोस्तों, आपको हाइट अच्छी खासी रखनी है, ठीक है, जिससे कि ये हाइट जो आप रखें दोस्तों, ये आपको अच्छी खासी रखनी, मतलब एक हाई लेवल पर रखना है, जिससे कि यहाँ पर जो भी वाटर फ्लो करे, जो भी वाटर फ्लो करे, ये हमारे जो bridge का, यहाँ पर मानो ये bridge बन रहा होगा, इस बैंक के अक्रॉस हमने bridge बना रखा होगा इस टाइप का, ठीक है। तो यहाँ पर जो bridge होगा, इस bridge से ऊपर वाटर ना जा सके किसी भी केस में, मतलब कि जो एच एफ एल है, that is highest flood level, वो हमारा कहीं ना कहीं नीचे ही रह जाए, इस एच से नीचे ही रह जाए। इसलिए हम क्या बोलते हैं कि प्रीवियस में बहुत सारे ईयर्स का डाटे की हम लोग स्टडी करते हैं कि मानो कि 50 साल के अंदर इस पर्टिकुलर रिवर के अंदर कितना वाटर लेवल गया है, उसको ध्यान में रखते हुए फिर हम लोग साइट सिलेक्शन की जो हाइट है इस जगह देखेंगे जहां पर बैंक की हाइट काफी ज्यादा है, जिससे कि वहां पर फ्लड का कोई चांस ना आए, मतलब कि जो bridge है, bridge हमारा पानी से डूबे ना, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये पॉइंट भी आपको क्लियर हो गया होगा कि आपको ऐसी साइट का सिलेक्शन करना है जहां पर जो रिवर के जो बैंक्स है वो एक अच्छे लेवल पर है, डेट इज हाई लेवल पर रहे या हाई बैंक्स रहे, ठीक है। साथ में दोस्तों अनइरोडेबल हो, मतलब कि उनका इरोजन ना हो, ठीक है। इरोजन में क्या होता है दोस्तों, इरोजन में क्या होता है आप जानेंगे। इरोजन में क्या होता है, मानो ये बड़ा सा मेरा रॉक्स था, इसके ऊपर कंटिन्यूसली यहाँ पर अगर आप वाटर अप्लाई करेंगे तो ये क्या करेगा, स्मॉल पार्टिकल्स के फॉर्म में इसमें से खरता जाएगा। इसके जो सरफेस है यहाँ से स्मॉल स्मॉल पार्टिकल्स निकल कर फ्लो होते जाएंगे और ये एक टाइम पर क्या हो जाएगा, पूरा डिसइंटीग्रेट हो जाएगा, मतलब कि स्मॉल स्मॉल, अ, पार्टिकल्स के फॉर्म में टूट जाएगा और ये रॉक्स जो था मेरा खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा ही कहा गया है कि ये क्या इरोजन हो रहा है, तो मेरे को यही कहा गया है कि जो रिवर के जो बैंक से आपको साइट जब सेलेक्ट करें तो आप ऐसी जगह सिलेक्शन करें साइट का जहां पर कि जो रिवर के बैंक से अनइरोडेबल है, मतलब कि उनका इरोजन ना हो आसानी से, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये पॉइंट भी आपको क्लियर हो गया होगा। फर्दर अगर बात करें फ्रेंड्स आगे क्या बोलता है, the site should have strata at reasonable and workable depth for founding pier and abutments. बोला गया है दोस्तों कि ऐसी साइट आप सेलेक्ट करें जहां पर जो स्ट्रेटा है एक रीजनेबल डेप्थ, रीजनेबल मतलब क्या बोला दोस्तों कि जो हम प्रोवाइड करा सके, मतलब कि मानो फाउंडेशन हमको बनाना है तो फाउंडेशन बना सके हम लोग आसानी से, साथ में यहाँ पर ज्यादा हमको वर्क की रिक्वायरमेंट ना लगे, ज्यादा वर्क की रिक्वायरमेंट ना लगे, ज्यादा एनर्जी हमारी यहाँ पर खर्च ना हो। तो यही कहा गया है कि आपको जो स्ट्रेटा चाहिए, स्ट्रेटा ऐसा होना चाहिए कि वो रीजनेबल हो, मतलब कि इसके ऊपर हमारा जो bridge का फाउंडेशन है वो खड़ा हो सके, साथ में ज्यादा मशीनरी वगैरह या ज्यादा अलग से कुछ स्पेशल इक्विपमेंट की हमको रिक्वायरमेंट ना लगे, ठीक है। ऐसी साइट का सिलेक्शन आपको करना है। ऑलराइट, नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स इसी के अंदर, the site should allow for constructing approach road, ठीक है। जो आप साइट सेलेक्ट करेंगे वो इस टाइप की आप साइट बनाएँ कि वहाँ पर आप जो अप्रोचिंग रोड है उनको बना सके। अब अप्रोचिंग रोड क्या होता है दोस्तों, मानो कि ये मेरी कोई रिवर थी, इस रिवर के ऊपर अगर ये मैं bridge बनाया, ठीक है, अगर ये मैं bridge बनाया तो अब इसको मैं कनेक्ट करूँगा ना, ये मेरे क्या है अप्रोचिंग रोड हो गया, ऐसे ही इस साइड भी मेरा अप्रोचिंग रोड रहेगा। तो दोस्तों मुझे ऐसी साइट सेलेक्ट करनी है जहाँ पर कि मैं ये अप्रोचिंग रोड को बना सकूँ, ऐसा ना हो कि ये कोई किसी की प्राइवेट ज़मीन आ जाए। अगर प्राइवेट ज़मीन हो जाएगी तो जो इसके नाम पर वो ज़मीन है जिसका वो खेत होगा या कुछ भी हो सकता है, वो ये ज़मीन नहीं देगा। इसलिए आपको जब साइट का सिलेक्शन करें तो ऐसी, अ, लोकेशन देखनी है जहाँ पर किसी की प्राइवेट ज़मीन ना आ रही हो, आ भी रही हो तो आप उसको इजीली मना सके उसकी ज़मीन देने के लिए, ठीक है। तो क्या बोला गया है, आपको ऐसी साइट का सिलेक्शन करना है जहाँ पर कि आप जो अप्रोचिंग रोड है या अप्रोच रोड है उनको आसानी से बना सके। ऑलराइट, नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स नेक्स्ट पॉइंट की, तो क्या बोला, the site should be selected where skewness can be avoided. मतलब कि आपको ऐसी साइट का सिलेक्शन करना है जहाँ पर, मानो मैं इसे बताता हूँ, ये मेरी रिवर थी और ये मेरा bridge में यहाँ पर बना रहा था, तो ये bridge है। दोस्तों आपको ऐसी साइट का सिलेक्शन करना है जहाँ पर स्क्यूनेस को नेग्लेक्ट कर सके, मतलब कि ये bridge अभी मेरे रिवर बैंक्स पर 90 डिग्री है, आपको इसको नेग्लेक्ट करना है, मतलब कि रिवर बैंक से ये अगर थीटा डिग्री पर है तो इस थीटा को नेग्लेक्ट करना है, समझ पाए? तो आपको यही कहना है कि आपको ऐसी साइट सेलेक्ट करना है जहाँ पर जो स्क्यूनेस है वो नेग्लेक्ट ही हो सके या फिर अवॉइड हो सके, क्योंकि हम जानते हैं कि हमको कैसा bridge चाहिए दोस्तों, हमको bridge चाहिए बिल्कुल राइट एंगल में, क्योंकि स्क्यूड bridge रहेगा तो इसकी दोस्तों एक प्रकार से बोल सकते हैं हम लोग लेंथ भी ज्यादा हो जाएगी, स्पान इंक्रीज होता है, स्क्यूनेस के अंदर स्पान बढ़ जाता है, स्पान बढ़ेगा दोस्तों तो यहाँ पर कॉस्ट बढ़ेगी, कॉस्ट बढ़ जाएगी, और साथ में बोले दोस्तों तो हम लोग यहाँ पर इसकी स्ट्रेंथ भी थोड़ी कम होती है, स्ट्रेंथ क्या होती है, कम होती है। तो इन फैक्टर्स की वजह से हम लोग स्क्यू bridge को अवॉइड करते हैं, ठीक है। तो आपको ऐसी साइट का सिलेक्शन करना है जहाँ पर कि आप राइट एंगल्ड bridge बना सके, स्क्यूड bridge वहाँ पर आप अवॉइड करेंगे, डेट इज स्क्यूनेस को हम लोग अवॉइड करेंगे। ऐसी साइट हमको सेलेक्ट करनी है जहाँ पर स्क्यूनेस की जरूरत ना लगे। ऑलराइट, सो फ्रेंड्स ये पॉइंट भी मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात करें दोस्तों, जब आप लोग साइट का सिलेक्शन करेंगे तो आपको वहाँ पर एक अच्छी तरह से ये स्टडी कर लेना है कि जिस रिवर के ऊपर आप कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं उस रिवर में बात करें हम लोग इस पर्टिकुलर जोन के अंदर मेरे को अगर bridge बनाना है तो यहाँ पर जो रिवर है किस टाइप की है, यहाँ रिवर के अंदर वाटर सीजनल रहता है या थ्रू आउट द ईयर रहता है, है ना। तो उस चीज के बारे में भी आपको स्टडी करना है। तो ये लास्ट पॉइंट यही कहता है, क्या बोल रहा है last point, while selecting site carefully determine the nature of flow, कि रिवर के अंदर फ्लो किस टाइप का है, डेट इज फ्लो पेरिनियल है, डेट इज होल ईयर, पूरे साल के अंदर है, होल ईयर, या फिर सीजनल है, या फिर दोनों का कॉम्बिनेशन है। मतलब कि कुछ सीजन के अंदर रिवर के अंदर पानी रहता है या पूरे साल हमारे रिवर के अंदर पानी रहता है, या फिर कभी-कभी किसी वर्ष पूरे साल रहता है, किसी वर्ष कुछ सीजन में रहता है। तो आपको ये भी वहां पर पता लगाना है, ठीक है। तो दोस्तों मेरे ख्याल से यहाँ तक जो भी मैं पॉइंट्स आपको बताया हूं कि जब आपको bridge बनाना है तो उसके लिए आपको साइट सिलेक्शन करना पड़ता है। उन साइट सिलेक्शन करते वक्त आपको कौन-कौन से पॉइंट ध्यान में रखना, वो सारे पॉइंट्स मैं यहाँ पर आपको बता दिया हूँ। दोस्तों इस वीडियो को मैं कंक्लूड करता हूं कि मैंने आपको क्या-क्या आज की इस वीडियो के अंदर बताया है, ठीक है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले अगर बात करें हम तो कौन-कौन से पॉइंट्स मैं आपको बताया हूं। सबसे पहला बताया हूं कि जो रिवर का रीच रहेगा वो स्ट्रेट होना चाहिए, जहां पर भी आप जिस साइड को भी सेलेक्ट कर रहे हैं। साथ में दोस्तों वहां पर मिनिमम ऑब्स्ट्रक्शंस होने चाहिए वाटरवे के अंदर, क्योंकि जितना कम ऑब्स्ट्रक्शन होगा उतना कम एफ्लक्स जनरेट होगा। और हम एज एन इंजीनियर हम जानते हैं कि कम से कम एफ्लक्स हमको चाहिए। ऑलराइट, फिर बात करें दोस्तों कि ऐसी साइट हमको सेलेक्ट करनी है जो कि फ्री हो फॉल्ट जोन से और फोल्ड जोन से। क्लियर है, फॉल्ट और फोल्ड जोन से हमारी साइट फ्री होना चाहिए। साथ में दोस्तों हमको ऐसी साइट का सिलेक्शन करना है जहां पर कि रिवर की जो विड्थ है वो कैसी हो, नैरो हो। क्लियर है। नेक्स्ट अगर बात करें दोस्तों कि ऐसी साइट का सिलेक्शन हमको करना है जहां पर कि हमारे जो कनेक्टेड रोड है वो डायरेक्टली कनेक्ट हो जाए या डायरेक्टली अलाइन हो, ठीक है, उसके अंदर कोई भी कर्व्स हमको ना देखने को मिले। साथ में दोस्तों हमको ऐसी साइट का सिलेक्शन करना है जहां पर कि हम लोग जब फाउंडेशन की बात करते हैं, that is foundation का जब कंस्ट्रक्शन करेंगे, ठीक है, तो वहां पर हमको कम से कम मिनिमम वाटर कंस्ट्रक्शन करना पड़े या अंडर वाटर कंस्ट्रक्शन करना पड़े, ऐसी साइट हमको सेलेक्ट करनी है। ऑलराइट, नेक्स्ट अगर कुछ और पॉइंट्स की यहाँ पर डिस्कशन करें तो वो क्या कहता है कि जो रिवर के बैंक है वो भी एक रीजनेबल हाइट पर होने चाहिए या रीजनेबल लेवल पर होना चाहिए, जिससे कि ड्यूरिंग फ्लड जब वहां पर फ्लड अगर आ जाता है बाई चांस तो वो फ्लड का जो वाटर है डेट इज वो भी हमारे bridge को क्रॉस ना कर पाए। साथ में जो bridge के बैंक से वो कैसे होनी चाहिए, अनइरोडेबल होना चाहिए, मतलब कि वहां पर उनका इरोजन नहीं होना चाहिए। ऑलराइट, नेक्स्ट क्या बात की हम, हम बात की कि जो साइट जो आप सेलेक्ट करेंगे उसका जो स्ट्रेटा है, स्ट्रेटा ऐसा होना चाहिए, डेट इज जो बेस रहेगा ऐसा होना चाहिए कि वहां पर कोई भी क्या बोले, मतलब कि जो फाउंडेशन है हमारा, फाउंडेशन का लोड तो ये सहन कर सके, साथ में दोस्तों वहां पर ज्यादा मेहनत भी ना करना पड़े फाउंडेशन बनाने, बनाते वक्त, ठीक है। तो ऐसी साइट का सिलेक्शन हमको करना है। नेक्स्ट अगर बात करें दोस्तों कि जो हमको साइट का जब सिलेक्शन करेंगे तो वहां पर हमको ऐसी साइट का सिलेक्शन करना है जिससे कि हम लोग जो अप्रोच रोड है उनको बना सके, वहां पर किसी भी प्राइवेट पर्सन की जमीन ना आ रही हो, प्राइवेट जमीन ना आ रही हो, वो जमीन आसानी से दे सके अप्रोच रोड बनाने के लिए। ऐसी साइट का सिलेक्शन हमको करना होगा।
नेक्स्ट अगर बात करें दोस्तों, ऐसी साइट का सिलेक्शन आपको करना होगा जहां पर स्क्यूनेस अवॉइड कर सके। हम जानते हैं कि हमको राइट एंगल्ड bridge बनाना ज्यादा अच्छा रहता है क्योंकि वो एक तो इकोनॉमिकल होता है, साथ में ज्यादा स्ट्रेंथ प्रोवाइड कराता है as compare to skewed bridge. इसलिए हमको स्क्यूनेस को अवॉइड करना है, तो हमको ऐसी साइट का सिलेक्शन करना है जहां पर कि स्क्यूनेस कम से कम हो, ठीक है। फर्दर बात किए थे दोस्तों हम लोग क्या कि जब आप bridge का, bridge के लिए साइट का सिलेक्शन करें तो आपको एक प्रॉपर तरीके से ये भी स्टडी कर लेना है कि जिस जगह आप bridge बना रहे हैं वहां पर जो रिवर का नेचर कैसा है, या वो सीजनल है या फिर पेरेनियल है या फिर दोनों का कॉम्बिनेशन है। मतलब कि उस रिवर के अंदर water through out the year रहता है या कुछ सीजन के अंदर ही वाटर के अंदर पानी, रिवर के अंदर पानी रहता है। तो ये भी स्टडी आपको कर लेना है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको सारे फैक्टर्स बता दिया हूँ बिल्कुल अच्छी तरह से डिटेल में, और आप इसकी पीडीएफ भी हमारी वेबसाइट पर एक्सेस कर सकते हैं। सो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.